नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? I hope सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए दोस्तों, आ गया है बहुत ही स्पेशल स्वाद का, हलवाई वाला स्वाद का स्वीट डिश, श्री पंचमी स्पेशल recipe है दोस्तों। इजी तरीका रहेगा और एक चम्मच मैदे का कमाल है इस रेसिपी में। इतना स्पेशल स्वाद लगेगा कि आप लोग हैरान रह जाएंगे। तो चलिए मैं चलती हूँ अभी इसे बनाने। तो इसके लिए लेना है एक कटोरी बेसन। आपको जितना बनाना हो उस हिसाब से कटोरी का माप बनाइएगा, बड़ा या छोटा कटोरी। मैं थोड़ा मीडियम साइज़ का कटोरी से ले रही हूँ, जिसका माप 200 ग्राम है। तो इससे एक कटोरी बेसन में एक चम्मच, बड़ा चम्मच से मैदा। अब इसको मिक्स करके छान लेना है छन्नी से। इस तरह से छानने पर इसका जो कुछ निकलेगा उसको साइड में फेंक दीजिए, रख दीजिए। और देखिए एकदम से क्लीन छना गया है बढ़िया सा। अब चलिए अगला प्रोसेस पे वीडियो पे बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। नई नई रेसिपी देखने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारा हर एक दिन का वीडियो सबसे पहले आप तक जाए और आप लोग हमारा रेसिपी सीख पाएंगे। तो देखिए इस तरह से अब कढ़ाई गर्म होने पर डालना है। खाने वाला थोड़ा बड़ा साइज का चम्मच होता है, उससे दो चम्मच देसी घी। देसी घी डालने के बाद में गर्म हो जाएगा घी, तब इस बेसन को और मैदा जो मिक्स करके रखी थी उसको डाल देना है। इसको डाल करके मीडियम टू लो पर बढ़िया सा भुनिएगा, एकदम से बढ़िया सा भुना जाना चाहिए। हाई फ्लेम पे नहीं भुनिएगा, इसको कलर चेंज हो जाएगा तो मिठाई का कलर बढ़िया नहीं बनेगा दोस्तों, इसलिए मैं बता रही हूँ। और एकदम कच्चापन भी नहीं होना चाहिए, बढ़िया सा इसको भुनाना चाहिए, इसलिए इसको मीडियम टू लो पर ही भुनिएगा। और चैनल वाला सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा लीजिएगा, जिससे हर एक नोटिफिकेशन आप लोग तक जाए और रोज़ का वीडियो आप लोग देख पाएंगे। इसलिए हमें सपोर्ट कीजिए, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे अगर वीडियो देखते होंगे तो फॉलो कीजिएगा और वीडियो पसंद आने पर एक लाइक का अंगूठा ज़रूर दबाइएगा दोस्तों। तो देखिए इस तरह से भुना जाने के बाद में हल्का हो जाएगा एकदम से बेसन, कलर चेंज भी नहीं होगा। और भुनाने का इसका खासियत है कि हल्का हो जाएगा करछी पर उठाने से। तब इसमें डालना है milk powder. 200 ग्राम बेसन में 100 ग्राम से 75 ग्राम के आसपास है milk powder, 100 ग्राम से थोड़ा सा कम ही है। चाहे तो आप 100 ग्राम भी milk powder ले सकते हैं। अब इस milk powder को थोड़ा-थोड़ा करके चूल्हा एकदम लो करके फ्लेम को और थोड़ा-थोड़ा मिक्स कीजिएगा।
अलग अलग तरह से, मतलब एक बार नहीं डालिएगा इसमें मिक्स बढ़िया नहीं हो पाएगा, गांठ गुठली पड़ जाएगा। इसलिए थोड़ा थोड़ा इसमें डाल करके बढ़िया से करछी से मिक्स कर देना है milk powder को। milk powder कोई भी ब्रांड का चलेगा, ये अमूल वाला milk powder है दोस्तों। तो देखिए इस तरह से एकदम से बढ़िया फाइन मिक्स हो गया है। देखिए इसका कलर एकदम सेम हो गया, मिक्स हो गया है बेसन में। अब इसको उतार करके चूल्हा बंद करके और उतार दीजिए, रखना है साइड में। दो से तीन मिनट साइड में रख दीजिए तब तक के लिए। फिर अगला प्रोसेस देख लेना है। इसके लिए लेना है चीनी। चीनी है जिस कटोरी से बेसन में ली थी उसी कटोरी से हाफ कटोरी चीनी है। चीनी को छोटा वाला मिक्सी जार में डाल करके और चार छोटा इलायची पीस लेना है। इसे फाइन पाउडर होना चाहिए, एकदम से फाइन पाउडर बढ़िया हो जाना चाहिए इस तरह से। देखिए पाउडर बन गया है चीनी का। अब इसको एक बाउल में निकाल लेना है। अब इसको निकाल लेने के बाद में उसी कटोरी से हाफ कटोरी दूध, दूध गरम किया हुआ है लेकिन ठंडा है, गरम ना लीजिएगा, एकदम ठंडा करके दूध डालिएगा इसमें। तो देखिए अब दूध हाफ कटोरी, एक ही कटोरी का मेरा सारा माप बना है, बेसन से लेकर के चीनी दूध सबका। तो हाफ कटोरी दूध डालने के बाद में इसको बढ़िया से चीनी पाउडर को मिक्स कर देना है। बढ़िया से इसका घोल तैयार हो जाएगा, एकदम से गांठ गुठली इसमें नहीं होना चाहिए, बढ़िया सा घुल मिल के तैयार हो जाएगा। तब अगला प्रोसेस पे बताऊंगी, वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो को बीच में स्किप ना कीजिएगा दोस्तों, एक एक पॉइंट को फॉलो कीजिए तो आपका ये बढ़िया सा परफेक्ट मिठाई बनने वाला है, जो आप हरदम कोई भी त्यौहार पे घर पे बनाएंगे, होली दशहरा दिवाली कोई भी त्यौहार पे बनेगा, ऐसे भी गेस्ट के आने पर, मेहमान के आने पर आप बना सकते हैं। तो चीनी का सिरप मैं बनाई, उसको साइड में रखना है। अब कंटेनर तैयार कर लेना है। कंटेनर में रिफाइन ऑयल ग्रीस कर रही हूँ, घी ग्रीस ना कीजिएगा। घी ग्रीस करने से ठंड के मौसम में अगर बनाइएगा तो घी जम जाएगा और चिपक जाएगा बर्फ़ी। बिना बैटर पेपर के मैं ऐसे ही ग्रीस करके रखी हूँ और बिना बैटर पेपर के ही सेट करके दिखाऊंगी। अब अगला प्रोसेस पे चलिए। एकदम लो फ्लेम पे चूल्हा ऑन कर लेना है और तब इसमें डालना है चीनी वाला घोल। इस बेसन में चीनी वाला घोल डाल के एकदम लो फ्लेम पर इसे मिला जुला करके पकाना होगा। एक से दो मिनट पकाते पकाते इसका कलर का अंदाज मिल जाएगा और इसका लुक, थिकनेस सब पता चल जाएगा दोस्तों। तो देखिए इसको लो फ्लेम पर ही इस तरह से इसे पकाना है।
दो मिनट तक आराम से इसको पका लीजिएगा। उसके बाद अगला प्रोसेस पे देखिएगा कि ये कैसा हुआ और कैसे सेट करना है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना ज़रूर बनता है, कोई भी त्यौहार के लिए स्पेशल हो जाएगा दोस्तों। जितना मैं सोची भी नहीं हूँ उससे कई गुना ज़्यादा ये टेस्टी बनेगा। आप लोग हैरान रह जाएंगे। इस आइडिया को और तरीका को अगर देख लिए, फॉलो कर लिए तो आप बहुत बढ़िया मिठाई बना सकते हैं। अब इसमें फिर वही स्पून से हाफ स्पून घी डालना है, जिसे इस घी के बढ़िया से एब्जॉर्ब करेगा और तब चीनी फिर से घुल मिल जाएगा। चीनी का सिरप जो मैं डाली हूँ दूध के साथ घोल बना के, वो अभी घुल मिल करके बढ़िया सा चाशनी जैसा इसमें एब्जॉर्ब होगा। तो एकदम इस तरह से हो जाएगा बेसन। देखिए हलवा बिल्कुल नहीं तैयार होगा, एकदम परफेक्ट ये बर्फी के लिए डो तैयार होगा। इस आइडिया से अगर चीनी इसमें डालेंगे तो बहुत परफेक्ट बर्फी बनेगा दोस्तों। हलवाई वाला स्वाद आएगा और बाहर मार्केट बाज़ार से कई गुना ज़्यादा शुद्ध रहेगा। घर का बना हुआ ऐसे ही बढ़िया होता है। अब इस कंटेनर में गर्मा गर्म डाल देना है। गर्मा गर्म डाल करके देखिए कितना बढ़िया इसका लुक लग रहा है अभी से ही। इस बर्फ़ी को सेट हो जाने के बाद में इसका लुक देखिएगा कितना स्पेशल होगा और खाने के बाद में तो मज़ा आ जाएगा दोस्तों। यकीन मानिए एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। अगर मेहमान के आने पर, गेस्ट के आने पर बना लिए तो सारे लोग तारीफ़ करेंगे। तो इस तरीके को फॉलो करके क्यों ना घर पे बनाएं आप लोग, और एकदम से स्वादिष्ट भी बाहर से कई गुना ज़्यादा होता है। तो देखिए इस कंटेनर में सारा डो हो गया है तैयार। अब इसको गर्मा गर्म इस तरह से हाथ से सेट कर देना है। बढ़िया से हाथ से सेट कीजिएगा। देखिए कितना बढ़िया एकदम इसका थिकनेस सही है दोस्तों। तो देखिए शाइनिंग आ रहा है, घी बिल्कुल छोड़ देता है जब तैयार हो जाता है डो तब। तो इसमें फिर हाथ में घी लगाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा और इस तरह से इसको बढ़िया से बराबर मात्रा में चारों तरफ चारों कोन फैला देना है। अगर ज़्यादा गर्म लगे तो ऊपर से एक पन्नी लगा करके बराबर कर दीजिएगा। इस तरह से बढ़िया से पन्नी से इसका बराबर हो जाएगा और लुक भी अच्छा दिखेगा। तो देखिए इस तरह से पन्नी लगाकर सेट कर देने के बाद में फिर इसमें dry fruits dry fruits अपना अंदाज से डालना होगा। अब देखिए इसका चारों तरफ बराबर हो गया है। चाप चाप के बराबर कीजिएगा जिससे बर्फ़ी का कटिंग करते टाइम बढ़िया लुक बनेगा। तो देखिए हो गया है सेट।
अब इसको ऊपर से dry fruits लगा देना है दोस्तों। अगर मिठाई वाला जो सिल्वर वर्क होता है वो भी लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ा ज़्यादा फ़ायदेमंद मैं dry fruits लगा रही हूँ। पिस्ता बादाम आपके पास हो तो लगा दीजिए, अगर पिस्ता नहीं होगा तो सिर्फ बादाम भी लग सकता है। तो इस तरह से इस पे dry fruits लगा करके और हाथ से धीरे धीरे दबा देना है, जिससे सेट हो जाएगा, कभी भी बर्फ़ी से बाहर नहीं निकलेगा, एकदम चिपका रहेगा इसमें। और ढेर दिन तक ये रेसिपी चलने वाला है दोस्तों। इसको बेसन के कतली बोलिए या बेसन के बर्फ़ी बोलिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा, यकीन मानिए। जो अगर आप कभी बाहर का बर्फ़ी खाए होंगे उससे सौ गुना ज़्यादा अच्छा लगेगा दोस्तों, ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो इस तरीका को फॉलो कीजिएगा। अब इसको रखना है दस से बारह मिनट या बीस मिनट आराम से रख दीजिए। बीस मिनट में सेट हो जाएगा बढ़िया। तो इसको बीस मिनट के लिए साइड में रखना है। फिर अगला प्रोसेस पे दिखाऊंगी कि इतना इजी तरीका से निकल जाएगा दोस्तों। तो देखिए बढ़िया सेट हो गया है, अब दबने से दब नहीं रहा है, हाथ में इसका घी लग नहीं रहा है। तब इस देखिए, अगर ज़्यादा घी वाला ये रेसिपी है तो ज़्यादा हार्ड लगे, ज़्यादा हार्ड लगने पर आप किनारे के साइड से बिल्कुल नहीं छोड़ाइएगा, इसी कंटेनर में कटिंग कर लीजिएगा इस तरह से, एकदम इजी तरीका। इस तरह से इसे लंबा लंबा स्लाइसेज ऐसे लंबा आकार के बनाइए पहले। लंबा आकार के हो जाएगा एक बराबर चार पीस तैयार होगा इसमें दोस्तों। आपको इस बर्फ़ी में जैसा लुक देना होगा दे सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह से दे रही हूँ जो आप लोग को मैं बता रही हूँ आसान भी पड़े और इस कंटेनर से एकदम पीस पीस बन के मिठाई निकल जाए। तो इसमें चार स्लाइसेज धारी बनाना है। उसके बाद अगला प्रोसेस पे देखिएगा कि किस आकार के मैं पीसेज तैयार करूँगी। तो अब इस तरफ से एकदम बिल्कुल चरकोन आकार के बर्फ़ी तैयार करना है दोस्तों, बेसन वाला है। तो देखिए, और इसमें एक चम्मच मैदा डालने का फ़ायदा मैं आगे चल के बताऊंगी कि क्यों मैं डाली थी। तो देखिए इस तरह से अब आराम से निकल गया। अब इसको एक प्लेट में रख देना है। अब एक प्लेट में रख के और इसको आराम से कटिंग कर लेना है। दो दो पीस को लगाकर डबल डबल बर्फ़ी एक बार में तैयार हो जाएगा। तो एक बर्फ़ी उसमें से निकाल कर काटी थी पहले, इसलिए एक बर्फ़ी इसमें से भी निकल गया। अब बराबर बराबर आराम से बर्फ़ी बना लेना है। दोनों तरफ से चाकू चाँद करके इसे कटिंग कीजिएगा, जिससे एकदम से परफेक्ट बने, कटिंग का लुक बढ़िया दिखे। मार्केट से कम नहीं रहे दोस्तों, लेकिन स्वादिष्ट तो कई गुना ज़्यादा ही रहेगा। तो देखिए इसका कटिंग इस तरह से तैयार हो रहा है।
इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और तुरंत ट्राई कीजिएगा दोस्तों, तुरंत के तुरंत बनाइएगा। बहुत पसंद आने वाली ये रेसिपी है, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। मैं एकदम गारंटी बता रही हूँ कि पूरा आपको घर परिवार पसंद करेंगे, कोई मेहमान आएंगे खाएंगे वो भी पसंद करेंगे। तो कोई त्यौहार फेस्टिवल पे बना करके रख सकते हैं। ऐसे भी आप घर में इस तरह से मीठा बना करके रख सकते हैं जो महीनों दिन तक चले और कोई मेहमान आए तो अचानक उसको उनको मैं खिला सकूं, दे सकूं। इसलिए मैं तो रखती हूँ बना करके, लेकिन आप लोग भी रखिएगा। ये महीनों दिन तक चलने वाली रेसिपी है। तो देखिए सारा बर्फ़ी हो गया है तैयार। सिर्फ 200 ग्राम बेसन लगा है दोस्तों और एक चम्मच मैदा। मैदा से इस बर्फ़ी का परफेक्ट होने का तरीका है कि ये बर्फ़ी एकदम खस्ता और मैदा से एकदम परफेक्ट बनेगा। मावा वाला फ्लेवर आता है। एक चम्मच मैदा डालिएगा तो बहुत ज़्यादा होगा एकदम स्पेशल। तो मैदा ज़रूर मिक्स कीजिएगा इसमें एक चम्मच। तो आपको और सारे बेसन के बर्फ़ी या लड्डू से अलग स्वाद लगेगा, खास स्वाद लगेगा। देखिए हो गया है तैयार। इंस्टाग्राम फेसबुक पेज को फॉलो करने से ना हटिएगा दोस्तों। हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। रोज़ हमारा चैनल पे एक रेसिपी जाता ही जाता है, इसलिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके आप चैनल पे ज़रूर जाइए और रोज़ के रेसिपी सीखिए, देखिए और बनाइए। नई नई रेसिपी मेरा भेज रहता है, नॉन भेज नहीं रहता है, मेरा भेज है और स्वीट डिश ज़्यादा रहता है दोस्तों। और तरह तरह के रेसिपी आपको मिलेगा, हर एक तरह के। तो बनाइए आप लोग और हमें सपोर्ट कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस मिठाई को इस कंटेनर में भर के अगर कहीं आप जा रहे हैं, किसी यात्रा पे जा रहे हैं तो ले जा सकते हैं। किसी के यहाँ जा रहे हैं तो मिठाई मार्केट में ख़रीदने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इस तरह से डब्बा में लगा करके आप पैक करके ले जा सकते हैं। तो जहाँ जाएंगे ले करके वो लोग यकीन नहीं मानेंगे कि ये मार्केट का है बर्फ़ी या घर का है। बिना बताए लोग यकीन नहीं मान सकते कि ये मार्केट का नहीं है, बोलेंगे बाज़ार का ख़रीदा हुआ है। तो इस तरह से आप लोग को खर्च भी कम पड़ेगा। मार्केट में यही तीन चार सौ रुपया का मिठाई बन जाएगा दोस्तों, तो पाँच सौ रुपया का बन जाएगा। तो इससे अच्छा है आप लोग इस तरह से घर पे बनाइए और किसी के यहाँ जा रहे हैं तो ले भी जाइए, घर पे मेहमान के लिए एक्स्ट्रा बना करके रखिए। देखिए एकदम परफेक्ट बना है।
तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत परफेक्ट रेसिपी है। कोई भी त्यौहार पे बनाइएगा, बसंत पंचमी पर तो स्पेशल हो जाएगा, कलर भी बसंत पंचमी वाला है। तो इस तरह से बनाइए और हमारा चैनल को सपोर्ट कीजिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, इंस्टाग्राम को फेसबुक को फॉलो कीजिएगा। फिर हम मिलेंगे अगले दिन, तब तक के लिए बाय बाय।